हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं दीपक, अपने चैनल DK DETECTION में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम November December में लगाई जाने वाली कुछ प्रमुख वैरायटियों के बारे में बात करेंगे। तो चौथे नंबर पे है दोस्तों सोमानी सीड्स की खुशी। देखिए चौथे नंबर पे है सोमानी सीड्स की खुशी। इसकी दोस्तों नर्सरी की बात करें दोस्तों तो आप 15 अगस्त से लेकर के 20 November तक आप डाल दें, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। 20 November, 15 अगस्त से लेकर के 20 November तक आप इसकी नर्सरी डालें, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसका फूल सफ़ेद रहता है, वजनदार रहता है, एकदम ठोस रहता है। जैसा कि आप देख रहे हैं पैकेट पे बना हुआ है कि पूरे पत्तियों से ढका हुआ आता है, जिसके कारण एकदम ठोस और सफ़ेद रहता है। 20 November तक हमने इसकी नर्सरी की है, इसके बाद हमने नहीं किया है, इसलिए हम बता रहे हैं कि 20 November तक आप इसे नर्सरी इसकी डाल सकते हैं। 15 अगस्त से लेकर के 20 November तक एकदम परफेक्ट समय है, आप डालिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। फूल इसका सफ़ेद आएगा, ज़्यादा बड़ा भी नहीं होता है। इसका फूल डेढ़ के जी से दो के जी तक लगभग होता है और पूरा फूल इसमें बनता है दोस्तों। और नर्सरी की बात करें दोस्तों तो नर्सरी में जिस प्रकार से प्याज की नर्सरी डालते हैं हम लोग, उस प्रकार से गोभी की नर्सरी इसमें November December में उस प्रकार से नर्सरी डालिए, पूरा एकदम जर्मिनेशन हंड्रेड परसेंट आता है। सबसे पहले आपको क्या करना होता है, खेत बना करके उसको सिंचाई कर देनी होती है दोस्तों। सिंचाई करने के बाद जब पानी सूख जाए, दो तीन घंटे बाद उसमें बीज का बुड़काव कर दें। जब देखें कि दो तीन घंटे के बाद आपको बीज बुड़काव करना है, उसके बाद चार पाँच घंटे बाद उसमें मिट्टी डालना है। तीसरे नंबर पर बात करेंगे दोस्तों कोरल वाइट। कोरल वाइट की प्राइस की बात करें दोस्तों तो आपको चार सौ को मिल जाएगी। और इसके फूल की साइज़ की बात करें दोस्तों, इसका फूल लगभग अगर दूरी पर लगाते हैं दोस्तों तो तीन के जी तक इसका फूल आ जाता है। और इसका फूल सफ़ेद होता है, वजनदार होता है, जैसा कि नाम से ही पता है कोरल वाइट, तो वाइट तो इसका फूल एकदम वाइट आता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फूल की साइज़ भी एकदम परफेक्ट रहती है, दूरी के हिसाब से बड़ा आता है, नज़दीक लगाएंगे तो छोटा आएगा। और इसकी नर्सरी आप 20 November तक इसकी नर्सरी डाल सकते हैं, 15 अगस्त से लेकर के 20 November तक इसकी नर्सरी डाल सकते हैं आप। कंपनी भी एक अपने आप में ब्रांड है, बायोसीड्स की कोरल वाइट है दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी भी एक नंबर की है और इसकी प्रजाति जो है निकाली है कोरल वाइट प्लस है दोस्तों, बहुत ही लाजवाब है, क्योंकि इसका फूल एकदम सफ़ेद आता है और ठोस वजनदार। तीन के जी तक इसका फूल हमने उगाया है दोस्तों, तो आप लगा सकते हैं, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। और, और दूसरे नंबर की बात करें दोस्तों तो पान सीड्स की शीतल है, ये भी दोस्तों बहुत ही लाजवाब है। ये दूसरे नंबर की वैरायटी दोस्तों एकदम परफेक्ट गोभी। आप इसके, इसकी नर्सरी आप दोस्तों पूरे November भर डालिए, कोई दिक्कत नहीं, इसका फूल वजनदार होगा। इसकी फूल की साइज़ दोस्तों तीन से साढ़े तीन के जी तक फूल की साइज़ हो सकती है। जैसा कि आप लगाएं, दूरी पर लगाएंगे तो वज़न बढ़ जाएगा और नज़दीक लगाएंगे तो वज़न घट जाएगा। ये बहुत ही बेस्ट है, एकदम फूल इसका भी सफ़ेद आता है। पान सीड्स की शीतल, इसकी नर्सरी दोस्तों आप 15 अगस्त से लेकर के पूरे November भर इसकी नर्सरी डाल सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का रुआ की समस्या नहीं है, इसमें हल्कापन की समस्या नहीं, एकदम वजनदार फूल इसका आता है, सफ़ेद आता है।
और लाइटदार फूल रहता है दोस्तों। तो आप इसे लगाइए, ये बहुत ही बेस्ट प्रजाति है दोस्तों, पान सीड्स की शीतल बहुत ही अच्छी है। हमने भी इसे लगाया दोस्तों, आप इसे लगाइए, समय है अभी, इसलिए हमने वीडियो सोचा कि आप लोग को एक बता दें कौन कौन सी प्रजाति इस समय लग रही है, आप लगा सकते हैं। हमारे एक भाई थे जो कमेंट कर रहे थे November में कौन कौन सी प्रजाति लगाएंगे, तो हमने इसका वीडियो बना दिया है। तो आप इसे November भर लगा सकते हैं, पंद्रह अगस्त से लेकर के पंद्रह पूरे November भर लगाना है दोस्तों पान को। और पहले नंबर की दोस्तों नंबर एक पर रखे हैं फोर्टालिजा दोस्तों। ये फोर्टालिजा सोमनी सीड्स के दोस्तों, इसकी प्राइस की बात करें दोस्तों तो आपको चार सौ से लेकर नहीं नहीं दोस्तों, इसकी प्राइस की बात करें दोस्तों तो आपको पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ तक मिलेगी दोस्तों। तो इसकी फूल की साइज़ की बात करें दोस्तों, इसका फूल की साइज़ दो के जी तक औसतन मिलेगा आपको और पूरा सफ़ेद रहेगा। और इसकी नर्सरी, खास बात दोस्तों इसकी नर्सरी की होती है कि नर्सरी कब डालनी होती है। तो इसकी नर्सरी की बात करें दोस्तों तो आपको इसकी नर्सरी पूरे December भर आप डाल सकते हैं। पंद्रह अगस्त से लेकर के पूरे December भर इसकी नर्सरी डाल सकते हैं, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। फूल एकदम जानदार वजनदार बढ़िया आएगा दोस्तों। आप इसे लगाइए। फोर्टालिजा सेमनी सीड्स की बहुत ही बेस्ट है, एकदम पूरा इसका फूल जो है कवर रहता है पत्तियों से, जिससे इसकी फूल एकदम सफ़ेद आता है और वजन रहता है, ये नहीं कि हल्का रहता है दोस्तों। ये गर्मी के लिए लगाएं दोस्तों, जब इस December में इसकी नर्सरी डालेंगे दोस्तों, जब ये कटेगा आपकी अप्रैल वगैरह में, तो आपको बहुत ही अच्छा मुनाफा देगा दोस्तों, क्योंकि उस समय कुछ प्रजातियां रहती हैं, चुनिंदा प्रजातियां ही December में नर्सरी डाली जाती है, सभी नहीं डाल जाते। इसकी नर्सरी आप पूरे December में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी दी आपको अच्छी लगी दोस्तों तो हमारे चैनल को लाइक कर, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।